नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर आज के मेरी इस वीडियो में। तो दोस्तों, आप लोग अभी मर्जर पर बहुत अपडेट आते हुए देख रहे होंगे। अभी हाल फिलहाल में आपने देखा है कि HDFC bank और HDFC का विलय हो गया, उसकी फाइनल जो प्रक्रिया थी वो भी पूरी होगी, बोर्ड वगैरह भी बदल दिए, ब्रांचों में उसी हिसाब से काम होने लगा है। HDFC bank और HDFC विलय की बात कर रहा हूं मैं। उसके बाद कल फिर एक घोषणा होती है साहब कि IDFC first bank और IDFC का विलय, उसकी जितनी भी सब्सिडरी कंपनी है वो IDFC bank में उनका सबका विलय हो जाएगा। हालांकि आज IDFC first bank का शेयर गिर गया चार परसेंट से ज़्यादा, और वो क्यों गिरा वो मैं नेक्स्ट वीडियो में आपको कारण बताऊंगा। ये बैंक बहुत बड़ा बनेगा और सरकार की मंशा भी यही है कि दोस्तों कि जो बैंक जिस क्षेत्र में है वो बड़ा बने। IDFC किसको लोन प्रोवाइड करता है उसमें बहुत बड़ा बने, HDFC किसको लोन प्रोवाइड करता है उसमें बहुत बड़ा बने। कंपटीशन तो देखिए करने के लिए सरकार को कुछ गवर्नमेंट बैंक रखने पड़ेंगे, लेकिन सरकार हर को अपना अपना काम डिस्ट्रीब्यूट कर देगी। जैसे पांच चार बैंक इस काम को करेंगे, पांच चार बैंक उस काम को करेंगे। तो बात को समझने की कोशिश करिए। और ये जो मर्जर की तैयारी हो रही है ना, तैयारी का आप पूरी रूपरेखा देख रहे हो, फाइनल मेरे ख्याल से सब कुछ फाइनल होता हुआ देख रहे हो। ये इसके पीछे सरकार की पूरी प्लानिंग है और ट्विन बैलेंस शीट इसका काम कर रही है। अगर आप मेरे telegram channel पे या व्हाट्सएप पे हो तो मैं अपडेट लगाता रहता हूं। अभी हाल फिलहाल में हमारी जो फाइनेंस मिनिस्टर निर्मला सीतारमण जी, उन्होंने एक कॉन्फ्रेंस के दौरान कहा था कि बैंकों में जबरदस्त प्रॉफिट उछाल आया है। जब सरकार सत्ता में आई थी उस समय इन बैंकों की हालत खराब थी। सरकार सरकार ने इनके रिफॉर्म पे काम करा, recapitalisation, reform, merger, twin balance sheet, ये बहुत बड़े शब्द थे। Twin balance sheet, twin balance sheet को मैंने आपके लिए क्लास में भी समझाया है कि ट्विन बैलेंस शीट का कितना असर पड़ा है और इसी दिशा में सरकार काम कर रही है। अभी आपने HDFC bank, HDFC का विलय देखा, फिर आप IDFC bank और IDFC का विलय देखोगे, फाइनल होता हुआ, घोषणा तो हो चुकी है। उसके बाद फिर नए बैंक आएंगे आपके सामने, नए बैंक। अब वो कौन से बैंक होंगे, वो कौन से बैंक होंगे, क्योंकि मर्जर की तो मैंने बहुत पहले अनाउंसमेंट कर दी थी कि साहब मर्जर के अलावा विकल्प ही कुछ नहीं है। मर्जर से ही बैंक बड़े बनेंगे साहब, मर्जर से बड़े नहीं बहुत बड़े, और लड़ने की शक्ति आएगी साहब। कोरोना काल जैसा संकट अगर झेल सकता है ना तो कोई बड़ा बैंक ही झेल सकता है।
और बड़ा बैंक बनेगा मर्जर के द्वारा। ये ट्विन बैलेंस शीट कमाल की है साहब, ट्विन माने जुड़वा। इसको आप पढ़ो ट्विन बैलेंस शीट को, मैं अपडेट लगाता रहता हूं अपने telegram channel पे। तो इन चीज को आपको समझिए समझिए कि अब जब फिलहाल हाल फिलहाल H D F C bank H D F C bank का विलय हुआ है, I D F C first bank I D F C की घोषणा हो चुकी है, फिर नेक्स्ट कौन सा बैंक होगा? अब नेक्स्ट कौन सा बैंक होगा ये थोड़ा सा सस्पेंस है, सस्पेंस बरकरार रहने दीजिए, बहुत जल्द आपको उसकी भी सूचना इस चैनल के माध्यम से दे दी जाएगी, क्योंकि उसी दिशा में मैं भी थोड़ा बहुत अध्ययन कर रहा हूं। फिलहाल चीज को समझिए, पूरी पॉलिसी समझिए सरकार की। सरकार की पॉलिसी है इन बैंकों को स्ट्रांग स्ट्रांग और बहुत बड़ा बहुत बड़ा बनाने की, और वो बनेंगे, डेफिनेटली बनेंगे। सरकारी बैंक भी क्या, देखिए bank of Baroda all time high. और अभी कुछ दिन पहले बैंक ऑफ बड़ौदा के बारे में कहा था मैंने आपसे, जितने भी पेड मेंबर थे फोन करके भी कहा था, बैंक ऑफ बड़ौदा के शेयर भर लो, एसबीआई ले लो 600 के टारगेट के लिए, आज पाँच सौ पचानवे का हाई, अस्सी रुपये पे मेरे ख्याल से बैंक ऑफ इंडिया है। तो इंडियन बैंक देखिए साहब 300 के ऊपर। तो सरकारी बैंकों में दोस्तों कहानी शुरू होगी, शब्दों को समझने की कोशिश करिए और मुझे आगे दीजिए। नेक्स्ट वीडियो में नए अपडेट के साथ होगी मुलाकात, तब तक इंतजार। फाइनली नमस्कार।